दोस्तों आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। सो गाइस आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप dhan app पे चार्ट में नॉर्मल स्टॉप लॉस और target कैसे लगा सकते हो। सो सब कुछ मैं आपको लाइव प्रोसेस में बताने वाला हूँ। चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस यहाँ पे हम dhan app को ओपन करेंगे। जैसे कि आप ओपन करते हो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। सो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी पोजीशन बना लिया है, इस पर मैं क्लिक करूँगा और फिर इसी पे मैं क्लिक करूँगा दोबारा से और यहाँ पे हम चलेंगे सीधा चार्ट पे। सो गाइस यहाँ पर देखो नीचे trade and manage position on chart का ऑप्शन आ रहा है, इसी पे हम क्लिक करेंगे और गाइस यहाँ पे आप सीधा चार्ट पे आ जाओगे। अभी गाइस बात करते हैं सबसे पहले स्टॉप लॉस की कि यहाँ पे आप नॉर्मल स्टॉप लॉस कैसे लगा सकते हो। तो गाइस यहाँ पे आपको जो भी प्राइस का स्टॉप लॉस लगाना रहेगा उस प्राइस पे आ जाना है। जैसे मुझे यहाँ पे 20 वाली प्राइस का स्टॉप लॉस लगाना है। सो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, जो भी स्क्रीन है इस पर मैं नॉर्मल क्लिक करके रखूँगा एक से दो सेकेंड के लिए और यहाँ पर देखो आपको एक प्लस का आइकन देखने को मिल जाएगा। और जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा, एक तो रहेगा बाय का और दो रहेगा सेल का सेल का। सो गाइस यहाँ पे मैं स्टॉप लॉस लगाना है, सो आप नीचे जो भी स्टॉप वाला ऑप्शन आ रहा है स्टॉप लॉस लिमिट वाला, इसी को आपको सिलेक्ट करना है कुछ इस तरीके से। सो यहाँ पे आपके सामने इस तरीके से विंडो आ जाएगा। यहाँ पे गाइस आपको थोड़ा सा चेंजेस कर लेना है, जो भी प्राइस है इस प्राइस को आप एक्यूरेट कर सकते हो। जैसे मुझे यहाँ पे 20 प्राइस का एक्यूरेट स्टॉप लॉस लगाना है, सो यहाँ पे मैंने 20 इंटर कर दिया है और जो लिमिट प्राइस है इसमें यहाँ पे मैं थोड़ा सा और कम कर दूंगा इस तरीके से। और उसके यहाँ पे मैं जैसे ही सेल पे क्लिक करूँगा सो यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी हमारा स्टॉप लॉस लग गया है सक्सेसफुली 20 प्राइस का। सो गाइस इस तरीके से आपको चार्ट पे स्टॉप लॉस को लगाना रहता है। बाकी जो भी स्टॉप लॉस है इसको आप ऊपर भी ट्रेल कर सकते हो। ट्रेल करने के लिए आपको जो भी क्वांटिटी है इस पर आपको क्लिक करना है, इस पर आप क्लिक करके इसको आप मॉडिफाई कर सकते हो। तो जैसे इस पर मैं क्लिक करूँगा यहाँ पर आप देख सकते हो प्राइस में चेंजेस करने का ऑप्शन आ गया है और जैसे आप मॉडिफाई ऑर्डर पे क्लिक करोगे आपका ऑर्डर मॉडिफाई हो जाएगा। और बाकी इस अगर आपको इस ऑर्डर को कैंसिल करना है तो जो भी क्रॉस वाला सिंबल आ रहा है इस पर आप क्लिक करके इसको कैंसिल भी कर सकते हो कुछ इस तरीके से। यहाँ पे आपको एस पे क्लिक कर देना है, आपका ऑर्डर यहाँ पे कैंसिल हो गया है। अभी गाइस बात करें target ऑर्डर की, सो target ऑर्डर लगाने के लिए आपको सेमी प्रोसेस फॉलो करना है। नॉर्मल आपको स्क्रीन पे 102 सेकंड के लिए होल्ड करके रखना है, प्रेस करके रखना है। और उसके यहाँ पर आपको एक प्लस का आइकन देखने को मिलेगा, इसको आप ऊपर नीचे भी स्क्रॉल भी कर सकते हो कुछ इस तरीके से। अभी आपको जो भी प्राइस का target लगाना है उस प्राइस पे आपको लेके आ जाना है। जैसे मुझे इस वाले प्राइस का target लगाना है 30 प्राइस का, तो यहाँ पे मैं इसी पे क्लिक करूँगा कुछ इस तरीके से। आपको यहाँ पे दोबारा से सेल लिमिट वाला ऑप्शन आ जाएगा, इसी पे आपको क्लिक करना है और फिर यहाँ पे आपको प्राइस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मैं 30 कर देता हूँ इस तरीके से और यहाँ पे आपको सेल पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप सेल पे क्लिक करोगे इस तरीके से आपका target ऑर्डर भी लग जाएगा बहुत ही ईजिली। सो गाइस आप इसी तरीके से dhan app में चार्ट पे target और स्टॉप लॉस को लगा सकते हो बहुत ही ईजिली। यहाँ पे मैंने आपको फुल लाइव प्रोसेस बता दिया है। और बाकी गाइस इससे रिलेटेड अगर आपको कुछ भी डाउट आता है, प्रॉब्लम आता है, सो मुझसे आप कमेंट पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। एंड गाइस वीडियो देखने के लिए thank you so much.